patna में एक पोस्टर ने राजनीतिक सरगर्मी बढ़ा दी है। पोस्टर में bihar भाजपा के नए प्रदेश अध्यक्ष samrat choudhary की तुलना यूपी के सीएम योगी से की गई है। कहा गया है कि bihar का योगी आ गया है सम्राट भैया, एक अड़े मार्ग खाली करो खाली करो। ये पोस्टर बेली रोड पर लगाया गया है। जेडीयू एमएलसी नीरज कुमार ने कहा गया है कि भाजपा पर शनि के साढ़े साती अब सवार हो गई है। नमस्कार, मेरा नाम है हर्षिता शर्मा और आप देख रहे हैं NAZAR TODAY. बता दें कि एक अड़े मार्ग मुख्यमंत्री का आधिकारिक आवास है। इस तरह samrat choudhary को bihar के अगले मुख्यमंत्री के तौर पर भी प्रोजेक्ट किया गया है। samrat choudhary ने कल सोमवार को ही patna में प्रदेश अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है। दिल्ली से patna एयरपोर्ट पहुंचने और वहां से भाजपा कार्यालय तक आने के रास्ते में उनका जोरदार स्वागत किया गया था। पोस्टर पर राजनीतिक बयानबाजी भी शुरू हो गई है। विधानसभा में मंगलवार को यह पोस्टर चर्चा का विषय बन गया है। राजद और कांग्रेस नेताओं ने इस पर तीखी प्रतिक्रिया देनी शुरू कर दी है। राजद विधायक अख्तरुल्लाह इरमान शाहीन ने कहा कि यह दिखता है कि भाजपा के पास अपना कोई अपना चेहरा नहीं है। हमारा एक आदमी, हमारा एक साधारण कार्यकर्ता भाजपा में जाकर प्रदेश अध्यक्ष बना जा रहा है। samrat choudhary कौन थे? कल तक हमारे साथ थे, साधारण विधायक थे, मंत्री थे। ऐसे सैकड़ों samrat choudhary हमारे पास हैं। मुख्यमंत्री प्रोजेक्ट करने के सवाल पर उन्होंने कहा कि सपना कोई भी देख सकता है, लेकिन ये प्रमाणित हो गया कि भाजपा के पास अपना कोई चेहरा नहीं है जिसे वो बड़े पद पर भेज सके। कांग्रेस विधायक शकील अहमद खान ने एक अड़े मार्ग खाली करने के सवाल पर कहा कि वो बुलडोजर की राजनीति लाना चाहते हैं। यहाँ जितने भी गरीब हैं, दलित हैं, ओबीसी हैं, सबको बुलडोजर से हटाना चाहते हैं। जिन्हें सरकारी स्तर पर बसाया गया था उन्हें खाली कराना चाहते हैं। पूर्व डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि किसी भी दल की चाहत होती है राज्य में सत्ता हो, सरकार बने। bihar में भी हम पूरी ताकत से अपनी सरकार बनाएंगे। samrat choudhary मुख्यमंत्री फेस होगा क्या? इस सवाल पर कहा कि वक्त आने पर यह पार्टी का नेतृत्व तय करेगा। पोस्टर मामले पर जेडीयू एमएलसी नीरज कुमार ने कहा कि भाजपा पर शनि की साढ़े साती सवार हो गई है। सुशील मोदी का अपमान करने की क्या जरूरत है? वो लंबे समय से पार्टी के साथ हैं, जनसंघर्ष की उपज है। संजय जायसवाल में क्या डिमेरिट है? आगे उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में हमारा क्या रिश्ता है? हमारा रिश्ता तो झारखंड से है, ओडिशा और बंगाल से है। मंगलवार को samrat choudhary दिल्ली दौरे पर हैं। दिल्ली में पहले प्रदेश प्रभारी विनोद तावड़े से मिलेंगे। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे। अब देखना ये होगा कि जब samrat choudhary प्रधानमंत्री से मुलाकात करेंगे तो उनके बीच क्या-क्या बातचीत होगी। ऐसे तमाम अपडेटों के लिए देखते रहिए NAZAR TODAY. धन्यवाद।